ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं अजय प्रताप सिंह। आज बात करेंगे हम साइबर क्राइम पर। साइबर क्राइम आज के समय में बढ़ता ही जा रहा है और इसका शिकार कोई भी व्यक्ति किसी भी समय हो सकता है, लेकिन इस पर ज़्यादातर लोगों की नज़र नहीं होती और अपने बैंक अकाउंट तक को लोग सुरक्षित मानते हैं। ऐसा नहीं है कि आपका बैंक अकाउंट सुरक्षित हो और आप पूरी तरह से अपने पैसे के प्रति आश्वस्त रहें। ऐसा एक खुलासा करने वाले हैं मनीष गोयल जी, जो मुरादाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं और इतने बड़े घोटाले का इन्होंने पर्दाफाश किया कि आज हिंदुस्तान के ऐसे कई बड़े शहरों में और कई बड़े अधिकारी से लेकर मंत्री तक को इन्हें बुलाना पड़ा और इनसे पूरी बात सुनी और इनका प्रोत्साहन किया। और अब हमारे साथ हैं मनीष गोयल जी। मनीष जी, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। आप ये बताइए कि साइबर क्राइम क्या है, इसकी डिटेल में थोड़ी सी हमारे दर्शकों को बताइए आप।
हम लोग डिजिटल की तरफ बढ़ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है क्योंकि हमारा भविष्य सिक्योर है। जो हमारी आने वाली जनरेशन है वो व्यापार को बहुत सरल तरीके से और सुरक्षित तरीके से कर पाएगी। लेकिन क्या हम आज भी सिक्योर हैं? हमारी मेहनत का पैसा कोई आदमी निकाल लेता है और हमें ये भी नहीं पता लग पाती कि वो हमारे देश का है या नहीं, हमारे ज़िले का है या नहीं। एक आम आदमी का जब पैसा निकलता है तो सबसे बड़ी उसके आगे परेशानी होती है कि वो एफआईआर किसके खिलाफ लिखवाए, क्योंकि उसको पता ही नहीं। और बैंक और कोई भी जिम्मेदार नहीं लेते हैं जिम्मेदारी, हाथ खड़े कर देते हैं कि हमें नहीं पता वो किसने निकाला है और किसकी गलती से निकला है। जबकि इसमें कोई भी हमारी सुरक्षा को लेकर कोई भी ऐसे ऑप्शंस नहीं है कि हम सिक्योर हो, हमारा पैसा सिक्योर हो। हमारा पैसा लगातार निकलता जा रहा है।
ये जो आधार कार्ड बैंक अकाउंट से लिंक किया जा रहा है, क्या इससे भी ये खतरा बढ़ गया है?
जैसा कि मेरे साथ पिछले डेढ़ साल पहले हुआ था कि मेरे साथ पच्चीस हज़ार रुपये की ऑनलाइन fraud शॉपिंग की गई थी। जब मैं उसकी तह तक पहुंचा, जिस बीच में अमेज़ॉन, जिस अमेज़ॉन कंपनी द्वारा शॉपिंग fraud शॉपिंग की गई थी, उसने जब हाथ खड़े कर दिए कि हमें कोई मतलब नहीं है, आईसीआई बैंक उसने हाथ खड़े कर दिए। जबकि मैंने उनको कहा कि अगर एक आम आदमी अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से आपको कंप्लेंट कर रहा है तो आपको क्रॉस वेरिफिकेशन तो करना चाहिए। इनफैक्ट मैं ये नहीं कह रहा कि रोज़ की लाखों लोगों शॉपिंग कर रहे हैं तो आप क्रॉस वेरिफिकेशन करो, लेकिन आफ्टर कंप्लेंट तो आपको करनी चाहिए। अगर आप आफ्टर कंप्लेंट क्रॉस वेरिफिकेशन करोगे तो वो शॉपिंग नहीं होगी, वो पैसा नहीं निकलेगा। कम से कम वो लोग जो अवेयर हैं उनका तो पैसा सुरक्षित हो सकेगा। जैसा कि मेरे साथ हुआ था, उनके उन उनके द्वारा कोई भी जिम्मेदारी नहीं ली गई और वो पैसा निकला, उस पर एफआईआर हुई। एफआईआर के बाद जब कार्रवाई नहीं हो रही थी तब मैंने खुद स्टडी करके उसकी तह तक जाना उद्देश्य था मेरा, क्योंकि मैं कभी भी एटीएम कार्ड को किसी भी बैंक के एटीएम में यूज़ नहीं करता, मैं ऑनलाइन शॉपिंग नहीं करता। तो मेरे लिए टारगेट ये था कि ये पैसा आखिर मेरा गया कैसे।
जब मुझे जांच करते करते पाँच महीने लग गए ये पता करने में कि वो जो चीटर है वो बिहार का है, एक बहुत गरीब घर का है और उसने हमारे यहाँ के हजारों युवा लड़के लड़कियाँ अपने अंडर में 20 परसेंट, तीस परसेंट और पचास परसेंट के रेशियो में अपने एजेंट बना रखे हैं, जिनसे वो काम करवाता है, जिससे कभी भी पकड़े जाएँ तो वो लोग पकड़े जाएँ, इस तक कोई ना पहुँच पाए। जब मुझे ये जानकारी हुई थी तब मैं वो फाइल लेकर मुरादाबाद एसएसपी सर के यहाँ गया था। उन्होंने बहुत मुझे प्रोत्साहन दिया और ज़िले की क्राइम मीटिंग में भी बुलाया, जिसमें मुझे पंद्रह मिनट बोलने के लिए कहा, लेकिन तुरंत ही उनका कुछ दिनों बाद ट्रांसफ़र हो गया, मेरा केस फिर पेंडिंग में हो गया। तब मैं लखनऊ एसटीएफ में गया, वहाँ त्रिवेणी सर हैं, चतुर्वेदी सर हैं, अमित नागर सर, अभिनव सर, मैंने सबको अपना केस बताया, जिसमें मुझे सिर्फ आश्वासन मिला। मैं डीजीपी ऑफिस में एडीजी क्राइम सर के यहाँ भी गया, आनंद सर के यहाँ, डीआईजी कार्मिक सर मनोज तिवारी सर के यहाँ भी गया, यहाँ तक कि योगी जी के जनता दरबार में भी कि सर ये रहा आदमी, ये रही इसकी लोकेशन, ये रहे इसके फ़ोन नंबर, आप प्लीज़ उठा तो लीजिए। सबने ही आश्वासन दिया। जब कुछ नहीं हुआ तो मैंने उस शातिर अपराधी से दो माह तक मैंने चैटिंग की। उसके अंडर में एक लखनऊ का लड़का आ रहा था जिसका आईपी एड्रेस मेरे केस में ट्रेस हुआ था। मैंने उसके ज़रिए दो महीने तक उससे चैटिंग की कि यार तुम डाटा कैसे चुराते हो, मुझे कैसे दोगे और कितने रुपयों में दोगे। जब उसने वो सारी जानकारी दी कि मेरे पास भारत के लाखों लोगों की बैंक डिटेल है और मैं आपको बीस हज़ार रुपये में दस हज़ार लोगों की बैंक डिटेल दे सकता हूँ। और मैंने इसमें जब बोला कि इसमें रिस्क है तो वो बोला रिस्क नहीं है, क्योंकि हम पूरे भारत से किसी के भी पच्चीस तीस हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं निकालते और इतने रुपयों के लिए कोई हमारे पीछे नहीं आएगा। जब मुझे ये उसका उद्देश्य पता लगा तो पता नहीं एक जुनून सा आया कि यार अगर हम लोग नहीं पकड़ेंगे तो कौन पकड़ेगा। क्या हर आदमी ये कहता रहेगा कि मेरे जो है रुपए गए तो गए, मैं आगे नहीं बढ़ रहा, तो एक दूसरे पे डालते रहेंगे तो कौन पकड़ेगा। वो फाइल मैंने नए एसएसपी सर को दिखाई, उन्होंने उस केस को जब देखा कि नहीं ये वाकई में बहुत बड़ा शातिर है, तुरंत एक टीम बनाई और हम मुझे भी साथ में बेंगलोर भेजा, जहां उसका एक रेस्टोरेंट था। मैं उसको दो महीने से ट्रेस कर रहा था और वहां जाकर टीम द्वारा मुझे ही जिम्मेदारी दी गई कि तुम इसके बारे में ज़्यादा जानते हो, तुम ही इसको देखो रेस्टोरेंट में जाके। लगभग शाम को पाँच बजे जब मैंने उसको ट्रेस किया कि वो अपने बालकनी में आया है, मैंने वहाँ उनको जानकारी दी कोथनूर थाने में बेंगलोर के, वो पुलिस लेकर आए, हमने उसको घेरा और उसके पास से मैंने भारत के बहत्तर हज़ार लोगों की बैंक डिटेल केवल एक फाइल से बरामद की। और माननीय नरेंद्र मोदी जी की वो भीम एप्लीकेशन फर्जी तरीके से चला रहा था, ICI bank, IndusInd bank, Indian Overseas bank, यहाँ तक कि रेलवे की वेबसाइट है। और एक वेबसाइट बिंगो नाम से जो अमिताभ बच्चन के फ़ोटो के साथ वो चला रहा था, जिनका उद्देश्य केवल यही होता था कि भारत के लोग उसमें अपनी बैंक डिटेल डालें और ये उनको हैक कर लें। और ये इतना शातिर था कि इसने हमारे यहाँ के जो हज़ारों लोग अपने एजेंट बना रखे थे, ये लैपटॉप तो किसी का इस्तेमाल कर रहा है, कोरियर किसी के एड्रेस पे ले रहा है दूसरे शहर में, और पैसा किसी के अकाउंट में पड़वा रहा है, जो सारे इसके एजेंट होते थे। जैसे मेरे केस में इसने लखनऊ का लैपटॉप इस्तेमाल किया, दिल्ली ऑर्डर लिया और बिहार के एक अकाउंट में पैसा पड़वाया। जो जीरो बैलेंस वाले अकाउंट होते थे ये उनको हायर कर लेता था दो हज़ार एक हज़ार रुपये महीने पे कि तुम लोग तो यूज़ नहीं कर रहे, और उसमें ये लाखों करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शन घुमाते थे, जिससे ये लोग कभी नहीं पकड़े जाएं। यानी कि हमारा भविष्य भी ख़त्म। हमारे देश के जो युवा हैं जब इस तरफ चले जाएंगे कि रोज़ के उन्हें लाखों रुपए मिल जाएंगे बिना मेहनत के, तो क्या भविष्य बनेगा? सारा टैलेंट तो हमारा इसी तरफ जा रहा था। और दूसरी बात, ये लोग बाहर बैठ के अपना नेटवर्क चलाते हैं कि इनको कोई नहीं पकड़ पाए। जब उस शातिर को मैं खुद बेंगलोर से लेकर आया मुरादाबाद, उसके पास से सारी वेबसाइटें, सारा डाटा उसको मैंने फिल्टर करके संबंधित बैंकों को मेल किया, ब्लॉक करवाया। उसी चीज़ को लेकर छब्बीस जनवरी को मुझे डीआईजी सर ने भी सम्मान दिया, सांसद जी, विधायक जी समेत का, काफ़ी संस्थाओं ने दिया, जिसको लेकर मेरी जिम्मेदारी और बढ़ गई कि चलो ये तो सुरक्षित हुआ, लेकिन पैसा तो निकल ही रहा है। तब मैंने जो एक आम आदमी को बेस प्रॉब्लम आती है कि वो कहाँ जाए, वो क्या करे, या पुलिस की बेस प्रॉब्लम आती है, उसको लेकर मैंने बैंक, पुलिस और आम आदमी से रिव्यूज़ लेकर मैंने कुछ गाइडलाइंस रेडी की हैं, जिनको मैं अभी दिल्ली देकर भी आया हूँ विजय सांपला जी के यहाँ पे और बीजेपी ऑफिस में, कि मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर एक आम आदमी को मौका मिलेगा तो उस गाइडलाइंस द्वारा हम चोरी रोक सकते हैं। और उन गाइडलाइंस का मैंने नाम रखा है सीसीटीवी। आप सब जानते हैं कि जब से सीसीटीवी हमारे यहाँ आए हैं चोरियाँ कम हो गई, क्योंकि अपराधी को पता होता है कि यहाँ सीसीटीवी है, यहाँ चोरी नहीं करेंगे, नहीं तो हम पकड़े जाएंगे। मैं ये चाहता हूँ कि जब किसी आम आदमी का पैसा निकले तो उस पर सारी इन्फॉर्मेशन उसी समय आ जाए कि कौन अपराधी है, कहाँ रहता है, किस मोबाइल नंबर से उसने fraud शॉपिंग की है और क्या ऑर्डर लिया है। अगर इतनी जानकारी एक आम आदमी पे आ जाएगी तो जो ये लोग सोचते हैं कि हम लोग बीस पच्चीस हज़ार के लिए आगे नहीं बढ़ते, ऐसा नहीं है। जब हमें जानकारी होगी तो हम दस रुपये के लिए भी आगे बढ़ेंगे, वो हमारी मेहनत का पैसा है। हम लोग केवल इसलिए नहीं बढ़ते क्योंकि हमें जानकारी नहीं होती और हम कहाँ कहाँ जाएंगे। एक आदमी व्यस्त शेड्यूल में अपने कहाँ कहाँ जाएगा, क्या क्या करेगा, उसको कोई जानकारी नहीं होती। तो मेरा अ, सरकार से, मेरा आप लोगों से सबसे यही मेरा जो है निवेदन है कि क्या क्राइम रोकने के लिए वर्दी पहनना ज़रूरी है? क्या सारी जिम्मेदारी मीडिया, पुलिस और राजनीतिक लोगों की है? क्या आम आदमी की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती? और अगर जिम्मेदारी बनती है तो आप लोग कृपया आगे उसे बढ़ाएं। हमारे देश का भविष्य बहुत अच्छा है। आप देखिए दुनिया में डंका बज रहा है हमारे देश का, दुनिया में। हम लोग डिजिटल की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन हमारा बेस सिक्योर नहीं है। एक आम आदमी, एक आम व्यापारी केवल इतना चाहता है कि जो उसका पैसा है वो सुरक्षित रहे।
सरकार कह रही है डिजिटल भुगतान करिए, डिजिटल सब कुछ रखिए, बैंक अकाउंट भी डिजिटल कर लीजिए, नेट बैंकिंग करिए, ये कहाँ तक सुरक्षित है? और अगर ये सुरक्षित नहीं है तो इस चीज़ से बचने का तरीका क्या है?
देखिए, हमारे यहाँ सबसे बड़ी कमी जो है ना वो अवेयरनेस की है। अब मैं ये नहीं कहता कि सरकार अवेयरनेस नहीं करती या बैंक नहीं करते, लेकिन शायद कहीं ना कहीं वो कुछ चूक बेस लेवल पे कर देती है। जैसे बैंक मैसेज डालती है, बहुत अच्छी बात है, अवेयर करने के लिए मैसेज डालती है, लेकिन वो मैसेज क्या उस आदमी तक पहुंचते हैं जो वाकई में जिसको अवेयरनेस की ज़रूरत है? क्योंकि उसको पढ़ना ही नहीं आता, उसका मोबाइल रजिस्टर्ड नहीं है, उस आदमी पे वो मैसेज पहुंचते नहीं है। उसके लिए मैंने निवेदन किया था पिछले दिनों कि जिस किसी का पैसा निकलता है और अखबार में आता है, आप उस कवरेज के साथ उस बैंक के मैनेजर के स्टेटमेंट दीजिए कि इसमें क्या इस वादी की गलती थी, क्या इसकी गलती से इसका पैसा निकला है, तो पुलिस और बैंक की कोई जिम्मेदारी नहीं है। तब अवेयरनेस आएगी जब आदमी को लगेगा कि अगर हम गलती करेंगे और तो हमारा पैसा निकल रहा है तो उसमें किसी की जिम्मेदारी नहीं है। आप इसका एक उदाहरण लीजिए, जब हम लोग लोग दिल्ली जाते हैं, एक आम आदमी, एक चाहे उस गांव का ही आदमी क्यों ना हो, दिल्ली जाता है तो उसकी गाजियाबाद से ही सीट बेल्ट लग जाती है, क्योंकि उसके अंदर डर होता है, जबकि चेकिंग दिल्ली में होनी है, पता सबको है कि सीट बेल्ट यहाँ भी लगानी है, लेकिन वहाँ डर है। तो उस डर की वजह से ही वो आदमी गाजियाबाद के टोल निकलते ही वो सीट बेल्ट लगा लेता है, और उसको ये भी पता है कि भले ही मेरे साथ लाखों गाड़ियाँ चल रही हैं, लेकिन उन लाखों गाड़ियों में भी मैं दिख जाऊंगा क्योंकि मैं गलत हूँ। केवल एक डर ही तो बनाना है हमें। तो कुछ गाइडलाइंस द्वारा हम वो डर बना सकते हैं, हंड्रेड परसेंट बना सकते हैं, लेकिन हमें बेस पे आने की ज़रूरत है।
जैसे आपके साथ में ये fraud हुआ तो आप थाने गए, आपने एफआईआर भी कराने की कोशिश की, तो क्या यहाँ के पुलिस प्रशासन ने तुरंत एक्शन लिया या आपको टहलाने की कोशिश की?
मेरी एफआईआर लगभग 21 दिन बाद लिखी गई थी, क्योंकि एक बेस प्रॉब्लम क्या है कि जो हमारे यहाँ पुलिस अधिकारी हैं, मैं उनको ऐसा नहीं है कि गलत कहूँगा, क्योंकि डिजिटल हमारे आगे अब आया है लेन देन, उनको जानकारी नहीं है। जैसे कई बार मुझे ये बताना पड़ता था कि यार जो है अगर ऑनलाइन शॉपिंग हो रही है तो उसके लिए एटीएम की ज़रूरत नहीं है, एटीएम चाहे मेरे पास है लेकिन fraud शॉपिंग हो सकती है। अमेज़न से जो ऑर्डर निकल रहा है उसके लिए किसी दुकान की ज़रूरत नहीं है, वो ऑनलाइन शॉपिंग हो रही है। ये बेस चीज़ें जब आदमी से क्वेश्चन होते हैं वादी से, तो वो टूट जाता है, वो आगे नहीं बढ़ता। तो इसके लिए जो स्पेशल सेल है हमारे यहाँ, उनमें, लेकिन उनमें भी लोग कम है क्योंकि लोड ज़्यादा है।
केसेस इतने हमारे यहाँ हो रहे हैं कि लोड ज़्यादा है और काम करने वाले कम हैं। तो वही गाइडलाइंस द्वारा मैं ये चाहता हूँ कि ऐसी गाइडलाइंस बने जिससे क्राइम ब्रांच का लोड कम हो। मैं लखनऊ एसटीएफ भी दो बार गया हूँ, मैंने देखा है बहुत लोड है उन लोगों पे, उन लोगों पे बहुत लोड है। वो कहते हैं हम इतना दिमाग लगा ही नहीं पाते कि ये क्यों हो रहा है, लेकिन एक आम आदमी लगा सकता है, उस पर कोई लोड नहीं है। वो मेरा जो कहना है, मैं ये देख के कहना है केवल कि अगर सौ केस हो रहे हैं हमारे यहाँ, मैं दुनिया का नहीं जानता, मुरादाबाद लेवल पे अगर सौ केस हो रहे हैं और सौ के सौ सॉर्ट आउट कर रहे हो तो वो अच्छा नहीं है। एक सौ एकवां हो क्यों रहा है? इतना डर हम पैदा क्यों नहीं कर पा रहे हैं अपराधी में कि वो उसको कोशिश ही नहीं करे अपराध करने की, कि वो पकड़ा जाए।
पब्लिक को इससे बचने के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे, कैसे बचें लोग?
सबसे पहले मैं अपने यहाँ के युवाओं को, मैं अपने युवा भाई बहनों को एक मैसेज देना चाहूँगा छोटे भाई के नाते कि ये criminal हमारे भाई, भाई बहनों को ही जोड़ते हैं, क्योंकि जिससे ये लोग सेफ रहें। मेरा आप लोगों से ये कहना है कि ये ना सोचिएगा कि आप नहीं पकड़े जाओगे। इन लोगों को कहना होता है कि आप कभी नहीं पकड़े जाओगे, लेकिन नहीं, आप देर सवेर अगर गलत कार्य कर रहे हो तो आप पकड़े जाओगे। आईपी एड्रेस एक ऐसी चीज़ है जो ट्रेस उसको हम कभी भी कर सकते हैं, वो रिकॉर्ड आपका सेव हो गया उसको कभी भी उठा सकते हैं। ऐसे अपराधियों की शरण में ना जाएं, अपना जो टैलेंट है वो अच्छे कार्य में लगाएं और आप अपने घर का तो भविष्य हो, आप हमारे देश का भविष्य हो, आप हमारे भारत का भविष्य हो। तो ऐसे लोगों से आप दूर रहें। और पुलिस, मीडिया और राजनीतिक लोगों से भी मेरा एक निवेदन है कि कृपया आम लोगों को बढ़ाएं। हमारे यहाँ बहुत टैलेंट है, लेकिन शायद समय ना होने के कारण लोग आगे नहीं बढ़ पाते, लेकिन अगर उन्हें प्लेटफॉर्म मिलेगा, जैसे हमारे यहाँ पल्स पोलियो था सबसे बड़ा, क्या पल्स पोलियो में हमने आम आदमियों की मदद नहीं ली? क्या हमने संस्थाओं की मदद नहीं ली? क्या व्यापारिक लोगों की मदद नहीं ली? और देखो आज हमारा भारत पोलियो फ्री है। ऐसे ही डिजिटल लेन देन के लिए डिजिटल डे बनाना चाहिए, जिस दिन लोग अवेयरनेस हो, व्यापारिक संस्थाएं, धार्मिक संस्थाएं, राजनीतिक संस्थाएं, उस दिन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर करें और जिन लोगों में टैलेंट है वो आगे आकर उसको प्रेजेंट करें और देश का भविष्य सुरक्षित करें।
तो देखा आपने कि साइबर क्राइम क्या है और इससे बचने के तरीके क्या हैं। मनीष गोयल जी ने हिम्मत रखी और खुद के साथ fraud तो हुआ उसको तो पकड़ा ही, साथ साथ जो और लोगों के साथ भी fraud कर चुके थे और पूरी डिटेल उन लोगों के पास थी, ऐसे ठगों को मनीष गोयल जी ने खुद पकड़वाया खुद की हिम्मत के साथ। इसी तरह से आप भी अपने पैसे की सुरक्षा स्वयं करें, जागरूक रहें और किसी के बहकावे में आकर ठगों के साथ ना मिलें। तब तक के लिए अब अजय प्रताप सिंह को दीजिए इजाज़त। फिर होगी मुलाकात किसी नई शख्सियत के साथ। नमस्कार।